आप सबने नाम तो पढ़ लिया होगा। chicken masala tikka recipe घर के मसाले से बनाएँगे। जो जो घर पे मसाले रखे हैं, सोचा उसको ट्राई करके कुछ नया बनाते हैं। अदरक लहसुन डाला चिकन में, नमक है, थोड़े बहुत घर के मसाले। फिर सोचा थोड़ा बहुत कुछ और डालती हूँ उसमें तो अच्छा टेस्ट आ जाएगा। तो टिक्के का मसाला डाला थोड़ा थोड़ा गरम मसाला डाला। टिक्के का मसाला डाला थोड़ा थोड़ा बिरयानी मसाला डाला। देखते हैं कैसा बनेगा। पैन रख दिया है गैस पे। अब इसमें तेल डाल दूँगी थोड़ा। थोड़ा इसमें डालना है, थोड़ा टिक्के फ्राई करेंगे अपने, उसमें डालना है थोड़ा। थोड़े बहुत और मसाले डाल दिए, मुझे कम लग रहे थे। धनिया, मिर्ची, हल्दी हल्दी नहीं डाली थी। थोड़ा दही भी डाल देना है। अच्छे से इसको मिला लेना है। मिलाएँगे वहाँ तक तेल भी गर्म हो जाएगा। तेल में थोड़ा पानी था तो बहुत छींटे आया आज। फटाफट प्याज डाल दी। प्याज एकदम झीनी झीनी काटनी है। अच्छे से लाल करनी है उसको, गुलाबी गुलाबी। इसमें इसको टिक्के के मसाले को मिला लेंगे। इसको थोड़ी देर रख दोगे तो और अच्छा कलर आ जाएगा। मेरे को जल्दी बनाना था। थोड़ी क्रीम भी बाद में याद आया, थोड़ी क्रीम भी डाल देनी है। अच्छे से मिला के इसको दो घंटे रख देना। मेरे पास टाइम नहीं था, इसके लिए मैंने रखा नहीं। फिर दूसरे पैन में थोड़ा सा तेल डाल के चिकन के पीस है, इसको फ्राई कर लेंगे। अच्छे से फ्राई हो जाए। ढक देंगे इसको थोड़ी देर, क्योंकि चिकन फिर पानी भी छोड़ेगी। इतने हरी मिर्ची और टमाटर डाल देंगे। टमाटर ज़्यादा डालना तो और अच्छा फ्लेवर आएगा इसमें। थोड़ा नमक डाल देंगे, अच्छे से गल जाएगा ये। टिक्के भी फ्राई हो गए हैं। फिर थोड़ा सा इसको चला देंगे, ऊपर नीचे हो जाएँगे, अच्छे से फ्राई लाल हो जाए। इतने हमारा मसाला भी पक गया है।
टिक्के भी फ्राई हो गए। अब एक कोलसा लेंगे, उसको अच्छे से गर्म कर लेंगे और जो हमारे पास ग्रेवी बची है वो भी उसमें मसाले में डाल देना है। अच्छे से भून लेना है इसको, अच्छी तरीके से भूनना है इसका। इसके साथ आप नान भी खा सकते हो, तंदूरी रोटी भी खा सकते हो, चपाती रोटी भी खा सकते हो। मैंने चपाती बनाई थी। फटाफट आटा भी गूंद लिया। एक तरफ अपना chicken tikka बन रहा था, एक तरफ आटा गूंद लिया मैंने। आप सब भी एक बार घर में ज़रूर बनाओ, बहुत अच्छी बनी थी। अब सोचा है रोज़ एक रेसिपी आप लोगों को बताऊंगी मैं मैं कैसी बनाती हूँ। आप लोग भी अपने अपने घर में ट्राई करना। अगर आपको कोई अच्छी लगे रेसिपी तो आप कमेंट में ज़रूर बताना, मैं ट्राई करूँगी, बनाकर आपको बताऊँगी। ये भी आप ज़रूर ट्राई करना अपने अपने घर में। फ़र्स्ट बार बनाइए। इसमें मेरा हाथ भी जल गया था, सब छींटे आ गए थे तरीके, देखो मेरा हाथ जल गया। अब कोलसा डाल देना है, ढक देना है इसको। इससे खुशबू भी अच्छी आएगी, फ्लेवर भी अच्छा आएगा। फटाफट रोटी भी बना ली। अब खाने वाले खा के देखेंगे, इसके पापा खाएंगे, दादा खाएंगे, बच्चों को कैसी लगती है। अगर अच्छी लगेगी तो दोबारा फिर बनाएंगे। अल्लाह हाफिज़। हम मिलेंगे दूसरे vlog में। अगर आपको अच्छा लगे तो कमेंट में बताना, मैं दूसरा vlog डालूँगी। किस चीज़ का बनाऊँ वो भी बताना। अल्लाह हाफिज़।